बिना कांग्रेस के गोल मजबूत नहीं होगा। अखिलेश के तेलंगाना दौरे पर ओम प्रकाश राजभर ने दी प्रतिक्रिया। नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं Trigger Newz और मैं हूं आपके साथ Cheshta Chopra. भारत राष्ट्र समिति के अध्यक्ष और तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव केसीआर द्वारा खम्मम में आयोजित रैली में समाजवादी पार्टी के मुखिया akhilesh yadav के शामिल होने पर सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर की प्रतिक्रिया सामने आई है। केसीआर की रैली में अखिलेश के शामिल होने पर ओम प्रकाश राजभर ने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि कोई भी किसी की रैली में जाने के लिए स्वतंत्र है, चाहे वह केसीआर की रैली में जाएं, चाहे या राहुल गांधी की रैली में जाएं, हर नेता स्वतंत्र है। सभी नेता गोल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, बगैर कांग्रेस के गोल मजबूत नहीं होगा। इसके साथ ही सुभाषपा प्रमुख ओम प्रकाश राजभर ने कहा कि अलग अलग लोग गोल बनाएंगे, कांग्रेस अलग गोल बनाएगा, केसीआर अलग बनाएगा, ममता अलग बनाएंगी, सब अलग अलग गोल बनाएंगे, इसका कोई मतलब नहीं है। सब एक साथ मिलकर गोल बनाए, लक्ष्य एक हो और उसके साथ मिलकर लोग काम करेंगे तभी सफलता प्राप्त होगी। इस जनसभा में सपा मुखिया akhilesh yadav ने बीजेपी पर निशाना साधा। अखिलेश ने कहा कि ये खम्मम वो धरती है जिसने हमेशा इतिहास बनाने का काम किया है। यहाँ के लोगों में बड़ी से बड़ी हुकूमत और ताकतें रही होंगी, उनके खिलाफ अपनी आवाज उठाने का काम किया है। बीजेपी सरकार चुनी हुई सरकारों को परेशान करने का काम कर रही है। अगर तेलंगाना से सफाया हो रहा है बीजेपी का तो उत्तर प्रदेश भी पीछे नहीं रहेगा। आप तेलंगाना से इनको हटाइए, यूपी से हम लोग मिलकर उनको हटाने का काम करेंगे। बता दें कि तेलंगाना के खम्मम में भारत राष्ट्र समिति ने एक जनसभा का आयोजन किया। इस जनसभा में मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की उपस्थिति में दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, पंजाब के सीएम भगवंत मान, केरल के सीएम पिनाराई विजयन, समाजवादी पार्टी अध्यक्ष akhilesh yadav और सीपीआई महासचिव डी राजा शामिल हुए। धन्यवाद दर्शकों, ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Trigger Newz.